मन्य उद्दक्ष मुद्वाद भाजपा से बाजेट चर्चा के उपर नौर्टिश से एक छोटा राज्य सेया मैं संसत के नाते चुन काया हूँ सिर्फ दो ही MP है और सबसे छोटा राज्य है सिक्किम के बाद और आज मुझे बोलने का मौका दिया गया इस बाजेट के उपर मैंसे लिए हमरे दल्ग के सबसे बड़े नेता देश के जशश्य प्रधान मुंत्री आदिर नरंद्रवाई मुदी जी का अभर प्रकट करता हूँ और साथी साथ निर्मला सितरामन जी ने जीस तरीके से इस बाजेट को प्रस्तुत किया है मैं इसका साहराना करता हूँ और इसके समर्थर में खड़ा हूँ मान्याद्ध्श मोदा शलाजी जी बोल रहे थे मैं सुन रहा था नरंद्वाई मोदी जी ने 2014 से प्रधानमंत्र की नाते काम शुरू किया और उस समय जो आर्थिक स्थिती देश का दस साल की यूपी गवर्णेंट ने छोड़के गया था तो भारत का जो आर्थिक स्थिती है जो अनुमानल किया जा रहा था भारत फ्राजिल पाँच देशों में चले जाएंगे अनुमान्या प्रधानमंति नरंद्वाई मोदी की नेत्रितुम्हें एक पारदर्शी आर्थिक ववस्ता को देश में लागू किया गया आर्थिक बशिम्मा और करोना के काल रहने के बाउजद भी आज दो आर्थिक सर्वे आया हुआ है इसमें साड़े चर परसन से साथ परसन तक जीडिपी रहेगा अनुमानी थे और यह बाजट एक फोकास्ट बाजट है और इस बाजट में लगबख 48 लाग करोर का बाजट पेश किया गया है 2023 से लगबख 18.2 परसन्ट कैपिटल एक्सपेंडिचर इसमें ज्यादा है जब कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाया जाता है इसका मतब इंफरस्ट्रेक्चर और जॉब अपर्चिनिटी बढ़ता है और सासत जो हमरे फेडरलिजम के बारे में स्टेट के बारे में पताया जाता है मैं निर्मला सितरामन जी को धन्नवाद देता हूँ आपने ऐसा बाजट पेश किया जिसमें चार लाख बिरासी हजार करोर रुपे सभी राज्यों को शेयर जादा जाएगी इस बाजट से इसलिए जो शेले जाज़े ने दो राज्यों के बारे में बात कर रहे तो हो सकता है कॉंग्रेस के खाते में बिहार और अंदरप्रदेश नहीं है हमारे खाते में ये दोनों भी है बाकी सब भी है इसलिए इस बाज़ेट के माध्धम से जब सर्वांगिन विकास और उस तरफ मानने प्रधान मंत्रेजे ने रोकिया है 2013-14 के बाज़ेट दो 16 लाग करोर के असपास होती थी कॉंग्रेस के लाश्ट जो बाज़ेट है और आज वो 48 लाग करोर में पहुंचा हुआ है और इसमें पास साल में इसमें पास साल में 4.1 करोर जुबाओ को रोजगार कोशल औरन अवस पर मुहिया करया जाएगा अभी रोजगार के बारे में बात हो रहा था मैं आता हूँ और इसमें देश के जो पास सो फाइव हंड़ टॉप जो कमपनीस है जो रोजगार स्रिजन कर सकता है इस पांच सो कमपनीयों में पोर्टल के माद्धम से एप्लिकेशन लेके एक करोर जुबाओ को इंटर्शिप का मौका दिया जाएगा और हम छोटे से सुनते आएव है स्कील के बारे में जापान के बारे में, कुरिया के बारे में, चीन के बारे में जो वहां स्कील इतना ज्यादा है लोग घर में बैठके काम कर सकता है मोवेल बना लेते हैं बाकी सब काम करते हैं, हर आदमी के बास काम है, रोजगार है सुनते सुनते मेरा तो बावन साल क्रोस के तिपन में पहुच गया हूँ कि तो मानिये प्रधान मंति नरंद भाई मोदी जी को, मैं धन्वाद देना चाहता हूँ निर्मला सितरवन जी को जो आपने ऐसा एक बाजेट पेश किया, जिससे जुबाओ को रोजगार मिनने का अफसर आया है, गरांटी के साथ, मोदी के गरांटी के बने में बात हो रहा था गरांटी है मोदी का, अभी भी है, इस बाजट में भी है तादा माननी अध्दस महुत है माननी अध्दस महुत है कलना अंदा को मैं बहुत स्रद्दा करता हूँ, दादा मेरे बड़े है और मैंने उज दिन जब लोकसोंबहे में चूनका आयता दादा आपने बहुत प्यार से अज्या विपलाः बोला था बंगला में मैं आपको स्रद्दा करता हूं जो मैं कहना चाहता हूं यह देखो मैं अंतीम बक्ति में बैठा हूं एक छोटा सा राज्यों से छोटा सा गाउं से आया हो विक्ति हूं तो मेरे बाद भी सुना करो अभी यहां सेलेजा जी ने बोला था जो अंतीम विक्तियों के बात में बारे में सुने तो मैं तो बोलने के लिए खड़ा हूं मेरे तो थोड़ा बहुत सेलेजा जी मुझे संग्रशन दे दिजी मन्याद्दक जी हमारे यहां कॉलेजों में इनिवर्सिटिस में बड़े मात्रा में केमपस सिलेक्शन होता है आच्छे कॉलेजे में तो 100% केमपस सिलेक्शन होता है किन्तु किसी गाउं में कॉलेज हो कि छोटे जेले में हो उसमें केमपस सिलेक्शन नहीं होता एक दो परसिंटीज होता है जुबाव पॉणने के बाद आशा करता है मुझे कुछ मिलेगा और मान के चोले किसी केमपस से 30% केमपस सिलेक्शन हो गया और बाकी लोग रहाए गया 70% इनके मुझ में इन्फेरिटिंग कंप्लेक्स आता है फरस्टेशन का शिकार होते है डर्स का शिकार होते है इसमें प्रवधान रखा जा आपका केमपस सिलेक्शन नहीं भी हो किन्तो हमारे देश में जो बड़े-बड़े कंपिनिया है टफ पांसो कंपिनी है उनमें आपको इंटर्शिम करने का हंडेट परस्टन मौका मोधी गारंटी दे रहा है और उसमें पहले मांद को सिक्स थाउजन रुपेश और उसके बाद एक साल तक उनको पर मन्त पांच हजार रुपेया करके दिया जाएगा और उसमें का ट्रेहिंग होगी और उनमें उक्वालिटी हो उसी कंपिनी में उनका चैन भी हो जाएगा अज देश में जब की कमी ऐसा नहीं है पारदर्शिता का कमी है स्कील्स का कमी है यह जो कंपनी है जिसका अंदर स्कील है मैंने देखा जो एक्स्पिरेंस है वो आज इस कंपनी में है कल उस कंपनी में चला जाता है यहाँ छोड़ देता है उहाँ चले जाते हैं किन्तो गरीब बच्चे जिसके पास एक्सपिरेंस नहीं होता जिसका केंपास सिलेक्शन नहीं होता आज नरंदरवाई मोदी वहाँ खड़े है जो मैं गर्जयान हो मैं तुम्हारे साथ हो मैं गरिब के साथ हो मैं अस्टी के साथ हो मैं अस्टी के साथ हो मैं दलित के साथ हो इस बाजेट में वो दर्शाता है लंबे सुमें कॉंग्रेस का राज था किन्तु कॉंग्रेस ने कभी भी उस दृष्टी से जुवाओं को दिखा ही नहीं मन्याद दक्षमोदा इस बाजेट शिक्ष का रोजगार विकास के लिए 1.48 लाग करोर का प्रवधान रखा गया है यहां से उठ रहा था मुले कुछ दरुस्ता ही नहीं है बड़े मत्र में रखा गया है मुदा इस बाजेट में किसानों के लिए किसानों के लिए फार्टिलेजर में सबसिडी भी 1.75 लाग करोर है एक्स्ट्रा वो भी किसान के लिए कि जा रहा है और मुदाए मन्य प्रधानमंदी नरंदभाई मोधी के नित्रित में पिछले 10 साल में 24 से 23 तक लगबग 14 लाग करोर MSP में दिया गया है आश्यजर जी सिह रियाना के बारे में बात कर रही थी है मैं कि आपके हरियाना में इसब से ज़ादा भारत यों जनता पार्टी के सरकार MSP दिया जाता है किसान को आपने आईर पोर्ट के बारे में बोला हिसार में एरपोर्ट तैयार हो चुकी है आप वहाजे चड़ सकते हैं जरूर आप जादा हरियना को जानते कि आप उसमें जनम लिया है और मैंने जब दिल्ली में नैने आया था तब आप मुंत्री थी आपको कैसे मालूम चलेगा आपको मैं अधर सम्वन करता हूं आज आपने जिस तरीके निर्माला जी को धन्नवाद देते हुए एक अलग ही गेश्चर है मैं इसका साहराना करता हूं अधर्दक्ष मुएदाए आज नरंद्राय मौदी जी के किसान के प्रती जो काम करने का तरीका है उसी करण से भारता दुग्दोत पादन में दुनिया में नंबर वन है कैसे हुआ किसान के लिए नहीं काम करता पहले कॉंग्रेस के जमने में तो नंबर वन में ने था नहीं था नहीं था किया जड़ा मुझे डेटा देखा दिजिए मैं अब अद्रक जी को बोलता हूं डेटा मांग लेजिए दुग्दोत पादन में देश का सिती क्या थी आज दुग्दोत पादन में नंबर वन है मोटे आनाज उत्पादन में नंबर वन है चावाल और गहूत पादन में नंबर टू है यहां सम्वेजान की बात उठा है सम्वेजान लेके शपत ग्रहन करना पड़ता है सत्तर बार कॉंग्रेस में देश में 356 लगाके इस सम्वेजान का खत्ता किया हूआ है कि अब बलतो हो मंता दिदी नीवे लिए चोड़ा था सी पेम के ऐसा चोड़ा था क्यूंकि कूछ तर्बोद धिके साथ थी इसलिए दिदी ने छोड़ दिया अज-चोड़ के त्रिमाल कांग्रेस बनाया और दिदी को एक कॉंग्रेस और कॉम्यूनिस्ट के लोगने कश् ली लगी थी दिदी कोई कॉमिनिस्ट और कॉंग्रेस आज जो साथी है वही लोगों ने स्टेचर पर दिदी को एक एक रिक्षा वाला ने उठा के लाया था मैं जोटनी ददा मैं सज बता रहा हूं आज उनके सब आप बैठे हो जिसने दिदी का मता फटाया उसके साथ बैठे वो दिदी देख रहा है इसलिए इसलिए बंगल में दम था इसलिए इन लोगें साथ नहीं किया आप इनके साथ बैठे हो ददा आप पर यहां सुन्दर नहीं लगता ददा आप इधर बटो कल्लान दगाक नाम कल्लान है कल्लान करो इदर हो और मोदी के साथ ही कल्लान कर सकतो यहां बैटके नहीं कर सकतो यहां एक परीबार से गांधी परीबार का कल्लान करने वाले लोग हैं इसलिये इसलिये मैं जी स्टेट से आता हूँ ट्रीपल आउ छुनलो मान्य अद्धेस्ज मुंद मैं जी स्टेट से आता हूँ उसमें sydρα आक पर कॉम्इनिस tidak मिदर हों में कॉंगे काया बिप्तों कॉंग्रेस के मेरे छोटा सा स्टेट में राष्ट बोदिशा सुन लागू किया और बेठा दिया सीपीम को यह काम क्या है मनिया दुश्मदा मन्मान सिंग जी दस साल तक देश के प्रधान मुंतिर रहे हैं दस साल तक प्रधान मुंतिर रहे हैं और इस दस साल में असाम से राज्यसबा अंपी रहे हो गोगोई जी यहां बैठे हुए असाम से ही राज्यसबा एंपी रहे प्रधान मुंतिर मन्मान सिंग दस साल किन्तु नौट तिस्ट में एग बार भी नहीं गये मेरे मेरे स्टेट में तुमाने पाटो भी नहीं देखा उनका और प्रधान मुंतिर नरणराय मोजी आप तक नौट तिस्ट में 90 बार गा चुके हैं मंत्री परिशब्द बैठे हुए 700 बार नौट तिस्ट में प्रभाज किया है और आज नौट तिस्ट के राज्य 85 परसेंट जादा किसी जो उत्पाद को एक्सपोर्ट करता है मेरे मेरे में अद्दक्ष महदा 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 सम्मीदान की बात करता है 75 में इमर्जिंसी लगाने वाला कौन है इमर्जिंसी कौन लगाया था किसलिए लगाया था डेश में इमर्जिंसी कब लगता है जब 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 दैस्थ में कोई ख़रा होता है दस्में कोई डिजस्थर होता है कोई जुद्ध होता है कि नो 75 में क्यों इमर्जेंसी लागा किस कारण से लगा एक बेक्ति के लिए इमर्जेंसी लागा दियागा भारत जासा गनत अंत्र का ताकर्णे वाले संभीदान लेके घुमता है कि संभीदान लेके घुमता है कि इस देश को इस देश को इस देश को इस देश को मेर्जेंसी एक परिवार के लिए एक इंद्रागंदी के लिए इमर्जेंसी लगाया गया देश में जुद्ध नहीं था देश में ख़रा नहीं था फ्लाड नहीं थी वो लोग बलता है संभी कि लान के बाद वाबा साथ को बाबा साथ पामदत्कर को इलेक्षन में हरने के काम किया है कॉंग्रेस ने प्रधान मंति नरंदर्वाई मोधी जी को मैं सनोट करता हूँ को आपने पंचा तिर्थ बना के इनको जबाब दिया जो हम सब के साथ है इस देश के जब के कमी नहीं है इस देश के स्कील का कमी है और स्कील डेवलप्मेंट मिनिस्ट्री भी नरंदर्वाइ मोदी जी नहीं बनाया था और राजी प्रताबरुडी जी मेरे मित्रेह बेटे वे थे वहाँ पहला मंत्री बने थे कोई बात नहीं अभी दुखोगे जी के साथ मैं आपको हमे में चंता ने जोशी जी बात बोलके क्यों दुख देता हो जंता ने हटा है इनको तीन बार मिला के तीन इलक्ष्मन मोदी के समने हा रहे हैं तीन बार मिला के भी दो सो चलिस नहीं हुआ हमारे चार सो के लिए चिंता हमें देखता हूं हम बैट बैट के इतना चार सो के चिंता इतना चिंता है मैं अभी तो इतना चिंता नहीं किया बाद में आपके चिंता के करने हमारा चिंता भी हुआ मेरे लिए हमारे पार्टी के इतना सोच रखते हैं चार सो पार की नहीं हुआ माने अद्धक्षमोद है यह चार सो पार करेंगे 277 तक भारते जनता पार्टी और NDA को गवर्मेंट रहेगा 400 पार करके जनता आप जबाद देगा देगा जबाद माने अद्धक्षमोद है माने अद्धक्षमोद है मैं उस पार्टी से बिलॉंग करता हूँ मैं आप से आगरा करूँगा आप बेटे बेटे कोई वेक्ती अगर कुछ बोले तो उसका जवाब मत दो माने अद्धक्षमोद है मैं यह बताना चाहता हूँ जब मैं जीस पार्टी से आता हूँ भरते जन्ता पार्टी उस पार्टी ने मुझे आठ साल मेरे पॉलिटिकल के रिया रहे उसमें से मुझे प्रदेश अद्धक्ष बनाया एमेले बनाया चीप पिनिस्टर बनाया इसको इस प्रश्टी करन दे रहे हूँ भरुलेंड के समाधान हो नगालेंड के समाधान हो 60% 60% नाटिस में आफसा खतम करने का काम हो और मान्या अद्धक्ष महद्या आपको जानने के बाद बहुत दुख होगा मेरे राज्यत्रिपरा में आपने ही देश के जजन जाती है मिजुराम से डिस्प्लेश हो के 1998 में त्रिपरा में रिफुजी जासा 23 साल रहे है कॉंग्रेस और कॉमिनिस्ट के सरकार रहे है केंदर में मिली जुली सरकार रहे है ST-ST के बात करता है रिफुजी के इंपे 23 साल रहना पड़ा 36,000 फेमिली को इनको ना पड़ाई का ना भुटा दिकर कुछ भी नहीं था जन चाती है ST है गरीब है और इनको हक दिलाने के काम स्थाई रुफ से त्रिपरा में रहने का काम आदि ने प्रधान मुंति नरंदराय मोदी जी ने 600-700 करूर रुपे के पैकेज़ देखे किया है मेरे मीत्रों अब्द्दक जी एक कोई छोटी बात नहीं है 23 साल तक आपने देश में कोई रिफुजी बनके रहता है क्या कर रहे से केंद्रे में सरकार त्रिपरवाई कोमेनिश्ट के सरकार इनके एक समय पांस साल मिली जूली सरकार थे सपोर्ट था किन्तु इसे जनजाती के लिए ये स्टी समाज के लिए काम नहीं किया गया है त्रिपरवाई में लंबे समय इंसर्जिंटी थे एनेलेफ्टी को सरंडर करने का पुद्धती अमिद भाई शाह गिरह मंतर जी नहीं करवाया है इसलिए नौट तिस के बात हो और पूरे देश की बात हो मानियो परदान बुद्धती ने हर शित्र में पिछले दस साल में काम किया और इसका पुरिणाम जो मैंने शुरू में कहा जो एक्स के पेडिल एक्सपेंडिचर 18.2 परसंट बड़ा है ऐसे नहीं बड़ा है उन्होंने काम किया है इसलिए बड़ा है और मैं बिश्वास करता हूं मानियो प्रदान मुंति नरंद्रा मोदी जी के नित्रित्व में अगले तीन साल के अंदर आज जो दुनिया के फिप्त एकोनोमी है और वो थाड एकोनोमी में चले जाएंगे सरकार बचाने का इतना चीनता है सरकार बचाने का इतना चीनता है मन्या अद्शमोद है इस बज़ेट को शलेज जी ने बोला कुरसी बचाओ बज़ेट इसका मतलब बिहार और अंदर बोदेश को ज़रूरती नहीं है यह बज़ेट सब के लिए किया गया है मैंने आपको बताया तो लगबग पूने पाँच लाग करोर सेयार स्टेट गवर्णे को अलग-अलग स्कीन के माद्धम से सभी रज़ों को जाएगी इसमें यह सिर्फ दो रज़ों में नहीं जाने वाला है इसलिए इसलिए मन्या अद्शमोद है इस बाज़ट के माद्धम से जिस तरीके हर वर्ग के लिए काम किया है निर्मला सितरामन्जी ने और मानिय प्रधानमंतिन नर्मगवे मोजीज के नेत्रितों में यह ससकत बाज़ेट जुबाओं के बाज़ेट मुहिराओं के बाज़ेट गड़िवों के बाज़ेट अमन्रगा के बरे में बाचीछ चला ता मन्रगा में 25,000 करोर रुपे बढ़ाया गया इस बाज़ेट में ज़रा देख लीजिए पढ़के पुड़ा पर लीजिए अंतीम बेक्ती हो और हम लोग संसद में बैठे हुए सब लोग है सब के लिए नरंद्राय मुदी जी ने इस बाज़ेट में काम किया है मेरे में अब्दक्ष्टी अब्दक्ष्टी मैं मानता हूं मुदी जी के नेत्रित में जो काम शुरूआ 2014 में और अगले 2047 तक अंडिये के गवर्मेंट रहत हुए देश को दुनिया के नंबर वान एकोनोमी और देश को एक नया उचाहिए देने का काम जो रविंद्राट टेगोर ने सोचा था अभी दादों को अच्छा लगा टेगोरा याद दा मैं बताता हुए बंगल में हमारे बंगल में अब शदर्श मीसा जी आप सदन की नेता भाशन दे लेना बेठे बेठे टिपनी बहुत कर रही हो आज बाशन में नाम निजिती हो ना मैं आज एक बात आपको बताना चाहता हूं सामी द्रायनंज सरसती समात सुधारक के नाते जाना जाता है कि कुछांस करको खतम किया है इश्यक्चंद्रा विद्धा शगर को विद्धाव विवा के लिए जाना जाता है समात सुधारक के नाते राजा राममोन को जाना जाता है समात सुधारक के नाते कि कुछ शतिद्वा प्रता रद किया है मैं आज माननियो प्रधान मुंत्री से अर्थिक सुधार नहीं किया समाज सुधार रखके ना तबी काम किया उन्होंने भी तिन तलाग खतम करके समाज को सुधार के रख दिया मेरे में इसलिए माननियो प्रधान मुंत्री से अर्थिक सुधार नहीं किया मननियों प्रधान मुंत्री दी ने समाज सुधारक के नातविक काम करके इस देश के समाज को सुरिक्षी तराच के दिखाया रहा है सच्च भारत की बात सच्च भारत की बात कर सच्च भारत इस सच्च भारत के कारण से आज हम भारत के लोगों के एक सबाब बदला है मैं भी छोटा रहते बस से जाता था तो बिस्किट खेया तो बहारी फेकने जो रहरी महाशिक्षा दे बहार फेको बस में मत रखो आज मैं जब देखता हूँ कोई बच्चे गाड़ी में जाता है रास्ते में चलता है तो कुझ भी रास्ते में नहीं फेकता है वो नरंद्राइमोदी जी के सच्च भारत मांसिक्ता करें से पूरे समाध में परिवर्टन हुआ है और साथ ही साथ सच्च भारत वही नहीं है डिजी डिजिशन है सच्च भारत के माद्दम से करफशन को खतम किया है और करते रहेंगे नरंद्राइमोदी और उससे बड़े मात्र में भारत के लोगों को लाब हुआ है, सच्च भारत से जारू मारना नहीं, सच्च भारत करफशन को खतम करना है, और नरंद्राइमोदी जी ने करफशन खतम करके एक नया आयम कया है, इसलिए मन्या मैं इस बाजट को सपोर्ट करता हूं समर्थन करता हूं और इतना बहतरीन बाजट के लिमानने प्रधान मंत्री और निर्मला शितार मंजी को बहुत बहुत धन्वाद देता हूं आप सब को भी धन्दवाद